हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। तो यहाँ पर मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों के साथ में बात करने वाला हूं कि अब जब हमारे एग्जाम्स ओवर हो चुके हैं तो हम क्या ऐसी चीजें कर सकते हैं इस दौरान में। तो बेटा finally the exams are over and आप लोगों के लिए अब ये जो समय है बहुत एक इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम इसे अपने पास अच्छे तरीके से यूटिलाइज करें। बट साथ के साथ में हम लोगों ने इतने मेहनत से इतने समय से तैयारी करते जा रहे थे एग्जाम्स की, तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीजें भी है जो हमें अपने लिए भी करनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं उन्हीं चीजों को लेके बात करने वाला हूं। तो सबसे पहली बेटा बात आपके पास आती है that is travelling, that is take a break. मैं ये बोलूंगा आप लोगों के लिए ब्रेक बहुत जरूरी है और उसके अंदर आप ट्रैवल जरूर करके आए। इट इज नॉट कि मैं बोलूंगा कैन और should, it is a kind of a must because balancing is a key for long lasting success. And ये आप लोगों के माइंड के लिए भी बहुत जरूरी है कि उसको रिलैक्स फील कराना। सो आप हो सकता है कि अपने बुआ जी के घर जा रहे हैं, अपने नानी जी के घर जा रहे हैं, कहीं और ट्रैवल करके आ रहे हैं, जैसे भी आपको लगता है, बट एटलीस्ट तीन से चार दिन का जरूर ट्रैवल करके आए, ठीक है ना। सेकेंड आप लोगों के पास में आता है कि आप लोग अपने पास में ओरिएंटेशन एंड आईटीटी की जो ट्रेनिंग है अपने पास में उसकी रजिस्ट्रेशन जरूर करा ले और उन कोर्सेज को कर ले। माय डियर स्टूडेंट्स, आर्टिकलशिप शुरू करने से पहले का एक क्राइटेरिया होता है कि आप लोगों की दोनों ट्रेनिंग्स जो हमारा इंस्टीट्यूट है वहां की जो नियरेस्ट ब्रांच है वहां से कर सकते हैं। ओरिएंटेशन एक ट्रेनिंग होती है, ओपी बोलते हैं, और एक आईटीटी आपके पास रहता है। तो ये दोनों कोर्सेज को करना विद द इंस्टीट्यूट एक मैंडेटरी होता है before you start with the articleship. So उसकी रजिस्ट्रेशन जरूर करा ले और रिजल्ट आने से पहले तक ये दोनों ट्रेनिंग्स अपने पास कर लीजिए। एंड प्लीज इसको अपने पास not for the only sake of doing it करे, इसका जो पर्पस होता है वो अपने पास डिफीट ना होने दे एंड क्लासेस को अच्छे से रेगुलर करना ताकि जो आपके पास है डिजायर्ड पर्पस वो मीट हो सके। The third thing is online courses, learning a new skill. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपने पास में काफी जगहों में ऐसा हो सकता है कि आप वीक हो, काफी ऐसी चीजें हो सकती है जो कल को आपको जो है मदद करे in your articleship job. So आप उन स्किल्स पे वर्क अपॉन कर सकते हैं, ऑनलाइन कोर्सेज कर सकते हैं। सर कैसी ऐसी चीजें, लाइक बेटा आप एक्सेल पे अपने पास में सीख सकते हैं, क्योंकि एक्सेल एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल रहता है। जब आप आर्टिकलशिप में जाएंगे, आप जॉब में जाते हैं तो आप उसे सीख सकते हैं। फिर टैली का एक सॉफ्टवेयर होता है बेटा जो most of the mid size firms use करते हैं हमारे पास इंडिया में, तो आप उस सॉफ्टवेयर को अपने पास में सीख सकते हैं, उसकी भी क्लासेस वगैरह होते हैं, वो अपने पास में सीख सकते हैं। Then you can explore the crypto currency, और आप अपने पास जो है गूगल डैशबोर्ड एनालिटिक्स वगैरह सीख सकते हैं जो आपको मैनेजरियल टास्क में मदद करता है। So there are lot of things, lot of skills जो आप अपने पास में सीख सकते हैं जिसमें आपका इंटरेस्ट एरिया है, जो आपको बाद में मदद करेगा in your articleship as well as in the job. The next thing जो आपके पास आती है that is that work upon that particular subject. Sir particular subject का मतलब क्या हुआ बेटा? ऐसा हो सकता है कि हमारा वो कोई पेपर ऐसा है जो कि हमारी एक्सपेक्टेशन से आपके पास नहीं हो पाया, उसमें हमें डाउट लग रहा है कि शायद हम पता नहीं पास हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, तो मैं ये एडवाइस करूंगा कि अगर आपका कोई ऐसा एग्जाम था जो अच्छा नहीं गया था आपके एक्सपेक्टेशन के हिसाब से, सो मेक इट श्योर कि आप अपने पास में दिन में एक से दो घंटे, बहुत ज्यादा देर नहीं पढ़ने को कह रहा, सिर्फ एक से दो घंटे अगर आप निकालेंगे तो आपका एक पढ़ाई से रिदम भी नहीं टूटेगा और आप उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के साथ साथ पैरेलली तैयारी करते रहे, ताकि अगर वो पेपर रह जाता है आपका जिसकी आपको प्रोबेबिलिटी है कि अच्छा नहीं हुआ था, तो आप उसकी भी साथ साथ तैयारी करते चलो और अपने टाइम को वेस्ट ना करें। बहुत ज्यादा देर नहीं कह रहा, सिर्फ एक से दो घंटे आप अपने पास उसके लिए टाइम दे सकते हैं। The next thing is that is कि आप अपने पास जो बेटा स्किल सेट पे काम करें। सर कौन सी स्किल सेट? बेटा हम अपने पास यहाँ पे बात कर रहे हैं टेक्नोलॉजिकल स्किल्स, आपकी नेटवर्किंग स्किल्स। मैं इस चीज की बात करने जा रहा हूं। आपको पता है जो ब्रिज है, जो गैप है between a seven figure salary and a five to six figure salary, वो कहीं ना कहीं आपकी soft skills, technological skills and networking skills पे डिपेंड करता है। तो अगर आप अपने पास में इजीली तरीके से आप कॉम्प्रीहेंड कर सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं, आप दूसरे पर्सन को रिप्लाई कर सकते हैं इफेक्टिवली, ताकि आप लोगों को बेटा मदद मिल सकती है। एंड साथ के साथ आप लोगों के जो है रिलेशनशिप एक अगर जब आप आर्टिकलशिप में जाएंगे, आप अपने पास में जब जॉब में जाएंगे, सो आपके कहीं ना कहीं प्रोफेशनल लिंक्स बनते हैं। सो वहां पर में ये वाली स्किल सेट जो है बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। सो आपको उस स्किल सेट पे वर्क अपॉन करना चाहिए इस समय के अंदर में, and that is very very important my dear students. The next thing जो आप अपने पास कर सकते हैं, काइंड ऑफ अ एंटरटेनमेंट। आप लोगों ने बेटा पिछले समय के अंदर जब इतनी तैयारी करी तो वहां पर मैं रिगरस एग्जामिनेशन हमने अपने पास तैयारी करी सर, बहुत ही मेहनत करी। हाँ मुझे पता है आप लोगों ने बहुत मेहनत करी, सो आप लोग थोड़ी बहुत एंटरटेनमेंट भी साथ में डिजर्व करते हैं इन फॉर्म ऑफ, हो सकता है कि आप लोगों को मूवीज देखनी है, नेटफ्लिक्स की कोई सीरीज है, अमेजॉन पे कोई आपके पास सीरीज है, या जैसे भी आप लोगों को लगता है, सो प्लीज उसके लिए भी थोड़ा सा टाइम निकालिए, रिलैक्स करिए, थोड़ी बहुत वो कर सकते हैं। जो आपको अपने पास आ, कोई गेम्स खेलना पसंद है आप अपने पास वो कर सकते हैं, जिम जाना चाहते हैं वो करिए। तो ये चीजें भी बहुत जरूरी है, एंटरटेनमेंट करिए, क्योंकि आ, बाद में फिर से क्या होगा, जैसे रिजल्ट आ जाएगा आर्टिकलशिप में चले जाएंगे या जो भी होता है, तो फिर से आप एक रूटीन में आ जाएंगे। सो ये वो टाइम है थोड़ा सा अपने आप को देने के लिए, रिलैक्स करने के लिए, तो ये भी चीज के लिए टाइम जरूर निकालिए। एंड एक और चीज आप लोगों के साथ में बात करूंगा, that is personality development and interview preparation. बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि हम अपने पास इस पर्टिकुलर चीज के ऊपर में ध्यान दें कि कैसे आपके पास बैठना है, कैसे उठना है, प्रोफेशनल एटिकेट्स की बात होती है, रीडिंग, राइटिंग, स्टैंडिंग एटिकेट्स। जब आप इंटरव्यू में जाते हैं तो वहां पर किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, सीवी को आपको अपने पास बनाना है, रिज्यूमे आपने अपने पास बनाना है, जो इंटरव्यू से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं उनकी आपके पास में तैयारी करनी है। So please make it sure कि आप पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एंड साथ साथ इंटरव्यू की प्रिपरेशन भी अपने पास में उससे रिलेटेड भी अगर टाइम डिवोट करते हैं तो ये भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, जो कि आप लोगों को मदद करेगा।
एंड साथ साथ जाते जाते एक और छोटी सी टिप जो मैं आप लोगों के साथ बात करूंगा, प्लीज मेक इट श्योर कि आप जो लेटेस्ट ट्रेंड्स है उनके साथ अपडेटेड जरूर रहे in the field of finance. जब हम जैसी बात करते हैं अकाउंटिंग, ऑडिटिंग वगैरह, जो इस एरिया में जिसमें आपका इंटरेस्ट है और जो आपकी इस फील्ड से रिलेटेड है उसके जो लेटेस्ट चीजें चल रही है उससे भी आप अपडेटेड जरूर रहे, because that is also very important for you as a student. तो मेरी ये काफी चीजें को लेके आप लोगों की एडवाइस थी, आप जरूर कमेंट सेक्शन में बताना कि आप लोग कौन सी चीज इसमें से करने वाले हो, कौन सी चीज आपको जो ऐसी है जो आप लोगों को अच्छी लगी, जो एडवाइस मेरी तरफ से थी। एंड मेक इट श्योर कि आप इन चीजों को अपनी तरफ से फॉलो करो ताकि आप लोग अपने टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कर सके। मैं और आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहूंगा ताकि मैं आप लोगों को कुछ ना कुछ गाइड करता रहूं। सो अब चलो हम मिलते हैं बेटा अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care my dear students and bye bye.